नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel doctor agriculturist में। इस वीडियो में हम बात करेंगे सरसों में लगने वाले कीड़ों और उनके प्रबंधन के बारे में। सरसों में चार महत्वपूर्ण कीड़े हैं जो कि सरसों के फसल को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं और वे हैं mustard aphid, painted bug, sawfly और leaf miner. तो चलिए इन सब के बारे में थोड़ा डिटेल में देखते हैं। ये है mustard aphid. इसका वयस्क कीट कुछ इस तरह से दिखाई देता है। बहुत सारे कीट झुंड में पौधे से, उनकी शाखाओं से और उनके पत्तों से पौधे के रस को चूसते हैं, जिससे पौधे का विकास अच्छे से नहीं हो पाता है। इस पिक्चर में आप देख सकते हैं यहाँ पर हजारों aphid पत्ते से रस चूस रहे हैं। aphid के प्रबंधन के लिए हम क्लोरपायरीफॉस या थियामेथोक्सेम का स्प्रे कर सकते हैं। क्लोरपायरीफॉस और थियामेथोक्सेम ये केमिकल का नाम है। अगर हम ब्रांड का नाम देखें तो कुछ केमिकल हैं जैसे कि कॉन्फिडोर, फेम और डीसी। इन सब का स्प्रे करके हम aphid का मैनेजमेंट कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ हम neem oil का भी स्प्रे कर सकते हैं। नीम तेल का स्प्रे करने से भी aphid का प्रकोप कम होता है। ये है पेंटेड बग। इसके जो एडल्ट होते हैं, वयस्क कीट होते हैं, कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। पेंटेड बग का वयस्क कीट अंडा देता है, अंडे से निम्फ बाहर आते हैं और फिर निम्फ बड़ा होकर वयस्क बनते हैं। तो इस प्रकार से इसका जीवन चक्र पूरा हो जाता है। इसके जो निम्फ होते हैं और एडल्ट होते हैं, ये दोनों पौधे से रस चूसते हैं, जिससे पौधे का विकास कम होता है और सरसों का उत्पादन कम होता है। पेंटेड बग के मैनेजमेंट के लिए हम imidacloprid का स्प्रे कर सकते हैं। ये है mustard sawfly का वयस्क कीट। वयस्क कीट अंडा देता है, अंडों से फिर लार्वा बाहर आता है। लार्वा कुछ इस तरह का दिखाई देता है, यह हल्का काले रंग का होता है। ये जो लार्वा होते हैं ये पौधे की पत्तियों को खाते हैं, जिससे पौधे का विकास रुक जाता है और सरसों का उत्पादन कम होता है। sawfly के मैनेजमेंट के लिए हम क्विनालफॉस या imidacloprid का स्प्रे कर सकते हैं। ये जो पत्ती देख रहे हैं आप, ये है leaf miner से प्रभावित पत्ता। इसमें छोटा सा लार्वी होता है और ये लार्वी पौधे की पत्तियों में अंदर घुस जाता है और फिर अंदर के मटेरियल को खाता है और पत्ती का जो ऊपरी भाग है, ऊपरी परत है, वह बच जाता है और वह बाहर से कुछ इस तरह का दिखाई देता है। leaf miner को पत्ती सुरंगक भी कहते हैं क्योंकि यह पत्तियों में छोटा-छोटा सुरंग बना देता है। वैसे तो इस कीड़े से ज़्यादा नुकसान नहीं होता है, लेकिन अगर इसका प्रकोप बहुत ही ज़्यादा हुआ तो पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं हो पाती है और फिर उत्पादन कम आता है। leaf miner के मैनेजमेंट के लिए हम imidacloprid, एसिटामिप्रिड और bayer का कॉन्फिडोर और upl का टाइटन, इन चारों केमिकल में से किसी एक का स्प्रे हम कर सकते हैं। किसी भी कीट के मैनेजमेंट के लिए हम नीम तेल का उपयोग कर सकते हैं। नीम तेल का उपयोग हम ज़्यादातर ऑर्गेनिक फार्मिंग में करते हैं। अगर हम नीम तेल का स्प्रे कर रहे हैं तो कीट के आने के इंतज़ार नहीं करना है, उससे पहले से ही हमें नीम तेल का स्प्रे शुरू कर देना है। तो साथियों, यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अपने साथियों के साथ इसे शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।